इस सेशन में बात करेंगे हम लोग क्या, how to create worker node. इसमें दो ऑब्जेक्टिव है, how to install worker node और सेकंड में joining in cluster, join worker node in cluster, right. तो जैसा मैंने आपसे बोला था कि एटलीस्ट आपको जब प्रैक्टिस करनी है तो एक मास्टर नोड और दो Worker Node से आप लोग लैब परफॉर्म कर सकते हो। तो मास्टर नोड रेडी हो गया, अब चलते हैं Worker Node के ऊपर। Worker Node पे आपको याद होगा मैंने ऑलरेडी लैब सेटअप में तीन वीएम सेटअप की थी, एक मास्टर दो Worker Node. तो मेरे दो Worker Node CLOUD के अंदर सेंटोस 7 इनमें पहले से इंस्टॉल्ड है और मुझे बस करना क्या है, इसको करना है कनेक्ट यहाँ से और लॉगिन कर जाना है इसके ऊपर, राइट। ये Worker Node पे आ गया। Worker Node पे आने के बाद कुछ प्री स्टेप्स होते हैं जो मैंने कल आपको बताए थे ओवर द मास्टर नोड, वो सेम स्टेप मुझे यहाँ ही परफॉर्म करने पड़ेंगे। जैसे एक तो मैं सिस्टम का होस्ट नेम चेंज कर लेता हूँ आपको दिखाने के लिए थोड़ा सा। तो मैंने इसका नाम दिया worker one dot example dot com और इसका जो आईपी है वो यहाँ से मैंने निकाला और सिस्टम को नाम से पिंग कराने के लिए ये आईपी मैंने यहाँ पर इंजेक्ट मार दिया है। जैसे आपने कल सिस्टम मास्टर नोड को नाम से पिंग किया था, सेम आपने इसको भी नाम से पिंग कर लिया, ठीक है। ऐसी लिनक्स की रिक्वायर्ड, ऐसी लिनक्स स्टॉप बस हमको मास्टर नोड पे करना पड़ता है, Worker Node पे करना नहीं पड़ता। तो वो स्टेप आपको स्किप करना पड़ेगा। दूसरा स्टेप था स्वैप पार्टीशन को लेके। स्वैप क्लाउड में कॉन्फ़िगर्ड है ही नहीं वैसे तो, अगर होता तो मुझे बंद करना पड़ता, राइट। उसके बाद मेजर कंपोनेंट जो आपको पता होंगे, एक तो हमको यहाँ पर डॉकर चाहिए और दूसरा कंपोनेंट क्या है, क्यूबलेट। क्यूब प्रॉक्सी का मेजर अभी कोई काम नहीं है, जब नीड आएगी तब देखेंगे इसको। मेजरली अभी खाली बस हमको दो कंपोनेंट चाहिए, डॉकर और क्यूबलेट। डॉकर कहाँ से आएगा? सेम वही रेपोजिटरी जो आपने मास्टर नोड पर यूज की थी, याद करो, वही रेपोजिटरी आपको यहाँ पर यूज कर लेनी है, राइट। Then yum install Docker.
देन डॉकर को स्टार्ट कर दिया, डॉकर। अच्छा, कल एक पैरामीटर था, आपको याद होगा, आ, कल एक प्रॉब्लम आई थी ये बाद में, ये सेम फाइल का जो कंटेंट है ना वो आपको Worker Node -1 पे भी रखना पड़ेगा। एक डेमन डॉट जेसन नाम की फाइल थी, डेमन डॉट जेसन, राइट, और system C T L, daemon reload और system C T L restart Docker. उसके बाद क्यूबलेट का पैकेज कहाँ से मिलेगा आपको, तो एक रेपोजिटरी बनाई थी आपने क्यूबरनेटी के अंदर से, याद होगा आपको। ये सेम रेपोजिटरी आपको कहाँ यूज करनी होगी फिर, राइट, देन यम इंस्टॉल क्यूबलेट। तो फाइनली दो कंपोनेंट आपको मैंने बोला था कि Worker Node पे होने चाहिए, हालांकि एक कंपोनेंट और है क्यूब प्रॉक्सी, जिसको बाद में पिक्चर में लेके आएंगे हम लोग, अभी उसकी नीड नहीं है, राइट। ये आपका पहला स्टेप, जो कंपोनेंट रिक्वायर्ड थे ओवर द Worker Node वो डाल दिया आप लोगों ने, लेकिन अभी आपके Worker Node को ये नहीं पता कि एपीआई कहाँ चल रहा है, मेरा मैनेजमेंट कौन देखेगा। तो मुझे अब Worker Node का मैनेजमेंट देना है कंट्रोल नोड के पास। आई मीन हमको ये नोड क्लस्टर में ज्वाइन करना पड़ेगा। जब तक आप ज्वाइन नहीं करोगे तब तक मास्टर नोड इसको मैनेज नहीं कर सकता।
राइट। तो Worker Node को क्लस्टर में ज्वाइन करने वाली कमांड भी बॉस क्यूब एडीएम ही होती है। क्या होती है? तो आपको यहाँ पे एक काम और करना होगा अभी भी, साथ ही साथ क्यूब एडीएम का पैकेज भी यहाँ पे आपको डालना होगा, राइट। ये मैंने पैकेज क्यों डाला है? क्योंकि मुझे एक Worker Node क्लस्टर में ज्वाइन करना है, तो मुझे ये नहीं पता अभी कि Worker Node में कहाँ कहाँ मुझे वो पैरामीटर इंजेक्ट मारने पड़ते हैं। तो क्यूब एडीएम बोल रहा है कि मुझे बता दो आपका मास्टर नोड कहाँ चल रहा है, मैं आपको ज्वाइन करके दे दूंगा, राइट। तो एक Worker Node मास्टर नोड जब ज्वाइन करता है तो उसके पास कुछ इन्फॉर्मेशन तो पहले होनी चाहिए कि Worker Node sorry master node आपका आईपी क्या है, आपका कौन सा पोर्ट नंबर है। तो बेसिकली जब भी किसी Worker Node को हम क्लस्टर ज्वाइन कराते हैं तो तीन इन्फॉर्मेशन होती है जो हमको पास करनी पड़ती है मास्टर साइड से। पहला हमको एपीआई के सर्वर का आईपी और पोर्ट नंबर, राइट। दूसरा हमको जो प्रोवाइड करना पड़ता है एपीआई का टोकन। टोकन एक पासवर्ड टाइप में होगा। अगर आईपी से काम हो गया होता तो कोई भी बंदा आके मेरा, मेरा क्लस्टर ज्वाइन कर जाएगा अपने आप। Worker Node कोई थर्ड पार्टी बंदा आएगा और वो मेरे मेरे एपीआई का आईपी मालूम करेगा और क्लस्टर ज्वाइन कर लेगा। लेकिन नहीं, जब तक एपीआई का टोकन तुम्हारे पास नहीं होगा, एपीआई का टोकन तुम्हारे पास नहीं होगा जब तक आप क्लस्टर ज्वाइन नहीं कर सकते। तो एपीआई एक टोकन आपको देता है और ये token just, just kind for, only for authentication purpose, इसका कोई काम बाद में नहीं है। फिर एक बार आपका Worker Node क्लस्टर में आ गया, एपीआई आपके टोकन को मैच करेगा और you will be authenticate. Authenticate होने के बाद फिर आपका टोकन रहा कि नहीं रहा, इसका कोई बेनिफिट नेक्स्ट टाइम नहीं है फिर आपका। तो ये टोकन क्यूबरनेटी में आपको बिल्डअप करने पड़ते हैं और इस टोकन को बिल्डअप करने वाली कमांड है क्यूबएडीएम। जब आप क्यूबरनेटी इनिशियलाइज कर रहे थे मास्टर नोड के ऊपर, तो वहां हमने नोटिस नहीं किया था, लेकिन एक टोकन बाय डिफॉल्ट वहां बिल्डअप हो गया था और इस टोकन का जो टीटीएल टाइम है वो बाय डिफॉल्ट होता है 24 आवर्स। 24 आवर्स में ये टोकन आपने यूज कर लिया तो ठीक है, वरना फिर न्यू Worker Node क्लस्टर में आप ज्वाइन कराओगे 24 आवर्स के बाद तो ये टोकन वहां पर काम नहीं करेगा। ये टोकन ऐसा कुछ भी नहीं है कि नहीं मुझे यही टोकन यूज करना चाहिए, ये token basically just for authentication, तो कभी एक्सपायर हो भी गया या आपसे डिलीट हो गया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये टोकन कभी भी आप बिल्डअप कर सकते हो, राइट। ये कमांड होती है। अच्छा, इसमें मैं हाइपन हाइपन टीटीएल एक पैरामीटर होता है, टीटीएल ड्यूरेशन, अगर ये डाल देता ना इसके अंदर में और बताता इसको मैं 46 आवर जो भी इसके आवर्स होते हैं, तो ये उसके बाद ही एक्सपायर होता। आपने कुछ भी इसमें टीटीएल का टाइम नहीं दिया अगर, तो बाय डिफॉल्ट ये टोकन बना है ना दोबारा से, फिर से ये 23 आवर्स के लिए आपका क्या हो गया है, अवेलेबल हो गया। किसी Worker Node को आप लोग इस टोकन के बेस पर ज्वाइन कर सकते हो। कभी ऐसा मत बोल देना एक Worker Node क्लस्टर ज्वाइन कर गया तो फिर बाद में इसका टोकन एक्सपायर हो गया नहीं रहा, वो मैटर नहीं करता। बाद में टोकन का सिस्टम पे होना ना होना मैटर नहीं करता। ये तो बस एक बार किसी Worker Node को अंदर लाने के लिए काइंड ऑफ ऑथेंटिकेशन बस उस काम में आता है। तो दूसरी इंफॉर्मेशन है आपकी टोकन के बारे में, राइट। तो ये टोकन मैं बनाऊंगा अभी आराम से, वेट करो। बट हाँ, Worker Node को हमें एपीआई सर्वर का आईपी देना पड़ता है, एपीआई का टोकन। टोकन तो एक जिस टाइम आप क्लस्टर में आना चाहते थे आपको हमने ऑथेंटिकेट कर दिया टोकन के बेस पे, लेकिन नेक्स्ट टाइम जब एपीआई और क्यूबलेट मास्टर और Worker Node के बीच में कम्युनिकेशन होता है ना, जब एक्नॉलेजमेंट आती है वहां से, Worker Node इसको कोई बात बताएगा या मास्टर नोड अपनी कोई कमांड जाके उस पर पुश करेगा, तो इनके बीच में जो होता है कम्युनिकेशन वो होता है बॉस किसके बेस पे, सर्टिफिकेट सिस्टम के ऊपर काम करता है। तो आपको एक काम करना होगा, किसी Worker Node को क्लस्टर में ज्वाइन करते टाइम पर तुमको इस क्लस्टर के सीए का सर्टिफिकेट भी देना होगा। वो उस सर्टिफिकेट को यूज कर, करता हुआ अपने लिए एक सेल्फ साइन सर्टिफिकेट बिल्डअप करेगा। तो ये तीन इंफॉर्मेशन आपको देनी पड़ती है, क्लस्टर के सीए का सर्टिफिकेट, एपीआई का आईपी और टोकन। दो इंफॉर्मेशन आपको निकालना आ गया है। आईपी तो यहाँ से मिल जाएगा आपको सिस्टम का, पोर्ट नंबर आप यहाँ से निकाल लोगे, ये पोर्ट नंबर हो गया, टोकन आपको यहाँ से मिल जाएगा। अब बचा आपका सर्टिफिकेट। सर्टिफिकेट कहाँ होता है? ईटीसी के अंदर, क्यूबरनेटी के अंदर, पीकेआई के अंदर। ये तुम्हारे क्यूबरनेटी के सर्टिफिकेट अथॉरिटी का सीए है, सर्टिफिकेट अथॉरिटी, जिसका नाम क्या है, C A dot C R T, it's called certificate authority. इसके आर्मर, इसके सिग्नेचर्स होंगे हर एक सर्टिफिकेट के अंदर। जितने वर्कर नोड्स हैं ना, उनको जो सर्टिफिकेट जाएगा उसको साइन ये करेगा।
राइट। तो सर ये फाइलें आपको क्या ये अलग से ऐसी भी कमांड से फाइल वहां कॉपी करनी पड़ेगी? नहीं, एक सिंगल कमांड होती है Worker Node को क्लस्टर में लाने के लिए। ये तीनों इंफॉर्मेशन हम करते क्या है, बस एक कमांड में सेट करके आपको दे देते हैं, hyphen hyphen join hyphen print hyphen command. ये मास्टर नोड के ऊपर मैंने एक कमांड चलाई पहले, इस कमांड से पूरी कमांड बन के तैयार हो गई जो तुमको Worker Node पर ले जाकर रन करनी होगी। इस कमांड में सब लिखा हुआ है, एपीआई कहाँ चल रहा है, उसका आईपी क्या है, कौन सा टोकन आपको यूज करना है, और उस क्लस्टर के सीए का सर्टिफिकेट। इसने अपने आप इस कमांड ने ऑटोमेटिकली इस सर्टिफिकेट के जो कंटेंट है उनको उठाया है और S H A two fifty six में कन्वर्ट करके यहाँ पर सेव कर लिया अपने आप। तो तुमको बस करना क्या है, यहाँ से ये कमांड तुमको कोई सर्टिफिकेट वगैरह मैनुअल नहीं भेजना किसी Worker Node के ऊपर, तुमको बस ये कमांड यहाँ से उठानी है और इस Worker Node के ऊपर ले जाके रन कर देनी है, दैट्स इट। और लास्ट में क्या लिखा गया, this node has join the cluster, right. अब मैं मास्टर नोड पर आके देख रहा हूँ कि मेरे क्लस्टर में कितने नोड अवेलेबल हैं। बता रहा है कि हाँ इसमें एक नोड क्या है, अवेलेबल है, राइट। तो ये हमने सीखा है Worker Node को क्लस्टर में ज्वाइन कराना। सिमिलर सेम स्टेप परफॉर्म करता हुआ मैं Worker Node टू भी सेटअप कर सकता हूँ, राइट।